दोस्तो आज इंडिया अंडर नैंटीन और इंग्लियन अंडर नैंटीन का यहां पर फाइनल मुकाबला खिला जा रहा है दोस्तो आज के मुकाबले में टीम इंडिया अंडर नैंटीन यहां पर मातर अडिसेटर मना का रहいます दोस्तो पहले पहले टोस जीता और यहां पर बल्ले बाजी का फेस लगया टीम अंडर नैंडिन के तरप से कप्तान इंग्रेश स्क्रीवन्स में लीबर्ट हीप दोनों ने चार रनी बना पाई जिहां तो सो इन दोनों के चार रनी के पढ़नेशिप हो पाई क्योंकि यहां पर दीवी गिंद बाजी करने ही और त्रीशा ने यहां पर केश लपका और स्क्रीवन्स कप्तान को चार रनों के स्कोपर चलता गया इसके बाद इसकी साथ देखी लड़ी लीबर्ट हीप न यहां पर दो गिंदो पर जीरो रनी मना पर बोलिंग करी यहां पर सादू ने केश लपका सादू ने और लीबर्ट हीप जीरो रनों के स्कोपर चलता गया इसके बाद तीसे नमबर पर नियामा होलेंड आट गेंदो पर यहां पर दसन मना कर आउट हो गई इन पर एक बेदी बड़ी जिम्मेदारी थी कि पार्टनर्शिप बिल्ड करना लेकिन यह पार्टनर्शिप बिल्ड नहीं कर पाई और आट गेंदो के नहीं दसन मना है दो शांदा यहां पर चोके भी लगाया इन्होंने और 125 यहां पर कि इस्टाइग रेट से बेतरी बलेबाजी करी लेकिन देवी जो आज के मुकाबले में शांदर फॉर्म में चल रही थी उनके सामने कोई भी बलेबाज नहीं टिक पा और मात नहीं यहां पर तीन रनी बना पाई 33 पॉइंट 33 के चैड़ेट से एक भी चोका और एक भी चकानी लगा पाई सादू यहां पर गेंद बाजी करना ही सादू ने आते ही यहां पर विकेट के पर सीरेन स्मेल को तीन रनों के स्कोपर बोल्ड गया यसी के साथ टीम इ बल्ले बाजी करने हो जड़ी रियाना मैक डोनल इन्होंने यहां पर अच्छी बल्ले बाजी करी टीम को एक अच्छी पार्णेशिप बिल्ड करके दी 24 गंदों का सामना करते हुए 19 अंबना है सिंगल डबल चुरा है और इसी बीच इन्होंने तीन चोके भी लगाए 19 से क से चोपड़ा गेंद बाजी करने है और यहां पर देवी के हाथों केज करवा कर मेक डोनल को 19 अंबनों के स्कोपर चलता गया और उन्होंने एक अच्छी सी चोटी सी यहां पर प्रणेशिप थी बिल्ड हुई और वो इन्होंने अच्छी बले बाजी करी इसके बार चट् एक छोड़ से गेंद बाजी करने ही और यादों के हाथों केज करवा कर इस्टोन हाउस को यहां पर 11 रनों के स्कोपर चलता क्या एलेकसा इस्टोन हाउस ने भी मेक डोनल की तर अच्छी पारी के लिए 11 रन बना है इसके बाद यहां पर 7 नमबर पर बले बाजी करने रहत की वारी वज़े से असी की शτιवर से दोस्तोव इसके बाद यहां पर 8 नमबर पर बलेबाजी कन्योंतरी हना बेकर ने है यहां पर एक गेंदी खेल पही है दिकेंद न चैनला हमाने यहां ने मेस की पहली है इसकोप इए जान्दा चेंदा ने यहाँ पर नवे नमर पर बले बाजी करने हो तरी सोफिया इसमाइल जोने साथ गेंदों का सामना किया और 11 रणी बना पई और केज यहाँ पर किलबका यादव ने और बोलिंग भी किती यादव ने बोलिंग ने अच्छी गेंद बाजी करते हुए यादव ने केज लपका और 11 रणों के स्कोर पर सोफिया इसमाइल को चलता गया सोफिया इसमाइल 157 की स्टेगर से रण बना कर यहाँ पर आउट होगी और 11 नमर के बले बाज एली एंडरसन यहाँ बना बातरी दो गेंदों पर जीव रण बना पई और 2400 अलेक्ष्टा की मिले टीम यहाँ पर इ 60 रण बना पई तीन पॉइंट चन्यों की रण रेट से और 97 रणों का लक्ष रखाए यहाँ पर टीम इंडिया अंडर 19 मुमेन के सामने टीम इंडिया अंडर 19 मुमेन उन 97 रणों का लक्ष का पिछा कन्य उतरी इसकी तरफ से कप्तान शेपाली वर्मा और श्वेता 5 रणी के से तरफ बने गया 10 रण आनकी तेजी से पारी खेली इन्हों ने पर चक्रक तो वहीं यह परी एक चोका अपर एक यह चापा भी लगा या 136.36 कि श्वेट से शांदार यहां पर बले बाजी करी है कप्तान शेपाली वर्मा ने इन्हों अपना काम कर दिया बेकर XEEB ौप चैन वांधिय का नई और इस टोन हॉउस के दो लबक में के पर में यहां पर चलताक किया उनकी किया है रर चलता गया है. यहांतिकी बाधन के इसके मुकाबले में गया देशाइंड यहांड हमकराइ का आज वारखे, लेकिन दोस्तों पूरे अंडर 19, T20 वर्लकप दो जर थे इसके मुकाबले में अच्छी बल्ले बाजी करी शेता शेवाद ने आज के मुकाबले की बात करी तो च्छे गेंदे खेल कर पांच डिन नहीं बना पाई ये एक चोका भी लगाया तेरह सी पूर थे इसके मुकाबले की तो च्छी बाजी कर रही है तो चोथे नमर पर गोगिंदू तीशा ने पंदरा गेंदो बच्छे रहन में अभी टीम इंडिया ने दो नो पूंट दो और के अंदर चोमाले से ने मेना दिये और फैनल का मुकाबला टीम इंडिया से जीच जाएगी